हेलो एवरिवन स्वागत हाँ आप लोगों का हमारे यूटूब चैनल बेस्ट नौर्स टुटोरियल में और आज का जो टॉपिक है उसका नाम है उत्राखन एक एतिहासिक संग्षिप्तिकरन भाग तीन पार्ट वन और तू का वीडियो चैनल पर पहले से अपलोड हो रखे ह यदि अभी तक आप लोगों ने वह वाले वीडियो नहीं देखे तो जाओ डिस्क्रिक्शन बॉक्स में उनसे भी वीडियो का लिंक है और वहां भी अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना तो दोस्तों बने रहे वीडियो के साथ और शुरू करने से पहले मैं आप लो और आपका पहला क्वेस्टन है इसकंद पुरान में गढ़वाल के लिए प्रियोक्त नाम है तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा अप्शन नमर डी ओ सोरी ए केदार खन्ट वैदिक काल में इस छेत्र को हे मुवंत महाबारत में उत्तर कुरू तथा पुरान काल में केदार खन्ट कहा जाता था जबकि पुरान उत्र काल में इस छेत्र को केदार मंडल तपो भूमी वक्त किरात मंडल आधि नामों से जाना जाता था तो अगले क्वेस्टन पर चलते हैं तो महाकवी कालिदास ने अपने महाकाब्या अभिज्यान सांकुंतलम की रतना मालिनी नदी के तर्ट पर की थी जो के करणवाश्रम में इस तित्त है वर्तमान में इस इस इस्तान को चोकगार नाम से जाना जाता है तो अगले क्वेस्टन पर चलते हैं तो क्यस्टन है कि अगले क्वेस्टन पर अधिकार करने के पश्चाथ लॉड है स्टिंग द्वारा तीन माई 1815 को इगार्डिनर को कुमा का प्रिथम कमिशनर न्यूक क्या गया था और इनका जो पूरा नाम है वह है करनल एडवर्ड गार्डिनर तो अगले क्वेस्टन पर चलते हैं और क्वेस्टन आ रखा है कि सरला बहन का मून नाम क्या था तो आपका सही आंसर होगा ऑप्चन नमर बी कैथरीन हैलिमन जो कि लंदन के रहने वाली थी और इनका जन्म सन 1901 में हुआ और इनके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था यह आप लोगों है कि भारत के स्वतंत्र होने के समय गड़वाल का राज़ा कौन था तो इन में जो आपका सही आंसर होगा वह होगा ऑप्चन नमबर सी मानुएंदर शाह तो इनके बारे में मैंने आपको पिछली बीडियो में भी बताये था और अगले अगला क्वेस्टन भी इन्ही कह सा तो हम चलते हैं अगले क्वेस्टन पर तो दोस्तों अगले क्वेस्टन आ रखा है उत्रयकंट कि सासक या सासन को स्वरणयू के रूम में जाना जाता था तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वह होगा ऑप्चन नमबर डी कत्यूरी सामराज को स्वरणयू के रूम में ज पृठिवी पति शाह ने मुगल सहे जादा द्वारा सिकोह के पुत्र सुलेमान सिकोह को अपने आश्य दिया था जिस कारण और अंगेव नाराज होये थे बाद में पृतिवी पते साह के पुत्र मेदनी साह ने पिता के इच्छा के विरुध सुलेमान सिको को दिल्ली भिजवा दिया इस घटना के कारण पृतिवी साह ने पुत्र मेदनी साह को राजे से बाह निकाल दिया था और 1662 इस वी में दिल्ली में उसकी मिर्ट होगी पर्थिवी सा ने अपने रहते हुए ही अपने पोत्र फतेशा को गदी पर बैठा दिया था तो अगले क्वेस्चन पर चलते हैं और अगले क्वेस्चन आ रखा है निम्न में किन दो ब्यक्तियों को राजा शुदर्शन शाह ने अपने दरवार में आश्रे दिया था तो आपका सही आंसर होगा ओप्चन नमर डी ए और भी दोनों चैतू तथा मानकू तो अगले क्वे समराठ असोके असोक ने एक अभिलेक अपने राजे के उत्तरी सीमा पर 257 इसापूर्व में कालसी में इस्तापित कराया था जो कि देलजोन के उत्तर तोंस और यमुना नदी के संगम पर है यह लेक प्राकरतिक भासा हुआ ब्राहमी लिपी में है और इस अभिलेक में अस पर मनिश्यों एवं पस्वों की चिकिस्ता की व्यवस्ता कर दी है इसमें लोगों ने हिंसा का उल्लेक चागने तथा अहिंसा को अपनाने की बात भी कही गई थी तो दोस्तों अगले क्वेस्टिन पर चलते हैं और अगला क्वेस्टिन है प्रेम सभा की स्ताफना किस व्य युद में गोर्खों के बिनुद लड़ते हुए सहीद हुए थे तो इसमें जो आपका सहीद आंसर होगो वह होगा अप्चा नमर 3 खुडबुड़ा प्रद्यूम्न सहारनपुल में अपने आभोसन वा बहुमूल या सिहासन बेज कर सेना को पुन्हों संगठित किया था 14 माई 1804 को देहरेदुन के खुडबुड़ा मैदान में गोर्खाओं से निरनायक युद में प्रद्यूम्न सहीद बीड़वती को प्राप्थ हो गये इस परकार संपूर्ण गरवाल और कुमाओं पर नेपाली गोर्खाओं का अधिकार हो गया था तो अगले क्वेस्चन प आप लोगों को बताया था यदि आप लोगों ने वह वाली वीडियो नहीं देखिए तो जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और उस वीडियो का लिंक है और चैनल पर विजिट करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो हम चलते हैं अगले क्वेस्चन पर मैं निमन से सामिल था तो अपकर सयान स्हाँ होगों और उप्शन से किसके नेत्रूतन यार। सामाजी ब्यावस्ता के खिलाब सिल्फ कारों यानि दलितों के इस आंदोलन का उद्येश्चा सवन दूल्हों के समानिस्तिक को प्राप करना था इस आंदोलन से पूर्व राज्य में सिल्फ कारों को साधी या अन्य आउसरों पर डूल पालके में बेढ़ने का अधिकार नहीं था यह ब्यावस्ता के वर्ण उच वर्ण के लोगों के लिए ही था दलित वर्ण का दूला या दूलहन पैदली जाते थे इस ब्यावस्ता के खिलाप जैयानन भारती के नेतुरित्तों में सन 1930 में के आसपास चले इस आंदोलन के बाद सिल्फ कारों को यह अधिकार मिल गया कहा जाता है कि सन 1911 में हरी परसाद ने यहां के दलितों के लिए सिल्फ कार सब्सका प्रियोग किया था इसलिए इनको द अंदोलन में सल्ट की भूमिका की सरगाना करते हुए किसने इसे कुमाओ का बार्दोली कहाता है तो यह क्वेस्टिन का अंसर आप लोग भी जानते होंगे और नहीं जानते होंगे तो मैं बता दूँ तो इसका जो सयांसर होगा अप्शनमर बी महात्मा गांदी स्वादें वर्ष 5 सितंबर को सहीद इसमर्ति दिवस मनाए जाता है तो हम चलते हैं अगले क्वेस्टन पर और तो अगले क्वेस्टन आ रखा है प्रसित पेसावर कांड की सन में हुआ था तो आपका सयांसर होगो अप्शन नमबर कि इस अप्रेल सन 1930 को पेसावर में गड़वाल राइफल के सेनिकों ने वीर चंदर सिंग गड़वाली के नेत्रुत्तों में निहत्य अफगान स्वतंतिता सेनानियों पर गोली चलाने से इंकार कर दिया था इतियास में यह घड़ना पेसावर कांड के नाम से प्रशित है तो हम चलते हैं अगले क्वेस्चन पे वह अगले क्वेस्चन पर और अगले क्वेस्चन है कुमाओं और गडवाल पर गोर्खों कर सासुय को इस अत्याचारी सासल को यहां के भाष में क्या कहते हैं तो आपका सयान शरूगा उप्स नमर सी गोर खैली ओके वैशसे गडवाली भासमी या गोभार तो कुछ भी बहुत वह कुछ न्याशंकार था इस अत्याचार अट्वाल को यहां के लोग भास में गोर्ख्याली कहते हैं तो अगले चलते हैं तो अगले क्वेस्टन किस पुस्तक में कस्मीरी राजा ललीता दित्या मुक्त पीड यह हैं द्वारा गडवाद सेथ को जिरने का उलिक है तो आपका सही आंसर ओगो आप्चन नमर डी राजतरेगणि मे कश्मिरी इतियासकार कल्हण की राज तरेंगनी पुस्तक में राजा ललित्ता दित्य मुक्ता पीड द्वारा गडवाल सेत्र को जीदने का उल्येख है इसी समय खरपर देव कार्थि के इपुर पर कब्जा कर नई वन्स की स्थापने की थी तो हम चलते हैं अगले मानवइंद्र शाह हो जाने के कालन सब्सक्राण अंधुलन फर्वरी 1948 में परजातंतरात्मक्त साशन के लिए चार सदेशिया परजा मंदल के स्थापना एक अगस्थ 59 को भारत में बिले और उत्तर पैजस्थ में एक जिलाब लाग था ओके तो दोस्तों हमसे जोड़े रहने के लिए धन्यवाद I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और कुछ सीखने को मिला होगा तो बने रहे वीडियो के साथ ऐसे ही और हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई टेक किया